Wrinkles को, झुर्रियों को हम कैसे रिड्यूस करें, हमें क्यों होते हैं wrinkles, क्या कॉजेज़ होते हैं wrinkles के, कौन सी एज से हमें wrinkles आने स्टार्ट होते हैं, कौन सी क्रीम्स wrinkles को बेटर करने में हमारी हेल्प करती हैं, क्या बेस्ट Treatment है wrinkles की, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। ये सारे टाइम स्टैम्प्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किए हैं। हाय, ZolieSkinClinic से मैं डर्मेटोलॉजिस्ट Dr. Nirupama. मैंने इस चैनल में बहुत सारे स्किन और हेयर से रिलेटेड वीडियो बनाए हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही साथ आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे हम बहुत सारी स्किन और हेयर से रिलेटेड जो टिप्स होती हैं, होम रेमेडीज़ होती हैं, डी आई वाईज होते हैं, वो पोस्ट करते हैं। फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली जैसे जैसे हम एज करते हैं, जैसे जैसे हम बड़े होते हैं, वैसे हमारी स्किन भी एज करती है और टाइम के साथ साथ हमारी स्किन की इलास्टिसिटी रिड्यूस होती है, हमारी स्किन बहुत ज़्यादा फ्रिजाइल हो जाती है, जो नेचुरल ऑयल हमारी स्किन पे प्रोड्यूस हो रहे होते हैं वो रिड्यूस हो जाते हैं, जो हमारे face पे फैट होता है वो रिड्यूस हो जाता है और हमारी स्किन बहुत ज़्यादा सैगी और लूज़ हो जाती है। ये चेंजेस नियरली हर किसी में दिखाई देते हैं, बट कई बार ये चेंजेस बहुत जल्दी होने लग जाते हैं। ऐसा क्यों होता है?
जब हम यंग होते हैं हमारी स्किन काफ़ी ज़्यादा फर्म होती है, स्मूथ होती है, हमारा स्किन का टेक्सचर अच्छा होता है। बट जैसे जैसे हम ओल्ड होते हैं हमारी स्किन पे लाइंस, wrinkles आने स्टार्ट हो जाते हैं और हमारी स्किन बहुत ज़्यादा सैगी होने लग जाती है। तो बेसिकली एक यंगर स्किन जो होती है वो ज़्यादा हाइड्रेटेड होती है, काफ़ी अच्छा हाइड्रेशन होता है उसमें, जो इलास्टिन और कोलाजन होता है वो भी अच्छी क्वांटिटी में होते हैं और काफ़ी ज़्यादा फर्म होती है। बट कई बार अगर बहुत ज़्यादा हमें सन एक्सपोजर हो, यूवी इंड्यूस डैमेज हो, उसकी वजह से अर्ली लाइंस, wrinkles आने स्टार्ट हो जाते हैं। साथ ही साथ अगर हम अच्छी डाइट ना लें, हमारी डाइट इतनी न्यूट्रिशियस ना हो तो भी हमें अर्ली wrinkles हो सकते हैं। पोल्यूशन की वजह से भी ज़्यादा जल्दी एजिंग होनी स्टार्ट हो जाती है। अगर आ, हम सिगरेट लेते हैं तो उसकी वजह से भी हमारे face पे लाइंस, wrinkles दिखती हैं। कई बार स्लीप पोजीशंस की वजह से भी स्लीप wrinkles आ जाते हैं हमें। और अगर हम बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं और अच्छे से नहीं सोते तो उसकी वजह से भी हमें जल्दी एजिंग होनी स्टार्ट हो जाती है। अगर हमारा स्किन केयर प्रॉपर नहीं है उसकी वजह से भी अर्ली एजिंग हो सकती है। और अगर हमारी जीन्स में या हमारी फैमिली हिस्ट्री में अर्ली रिंकलिंग के चांसेस हैं तो हमें भी ये हो सकता है।
कई बार हमें कुछ फेशियल एक्सप्रेशंस या कुछ फेशियल मसल्स ज़्यादा यूज़ करने से उस जगह पे लाइंस और wrinkles भी हो जाते हैं। जैसे कि अगर हम ज़्यादा फ्राउन लाइंस यूज़ करें, ज़्यादा गुस्सा करें तो हमारी फ्राउन लाइंस ज़्यादा प्रोमिनेंट हो जाती हैं। और अगर अगर हम अपनी फोरहेड की मसल्स ज़्यादा यूज़ करें तो हमें हॉरिजॉन्टल जो फोरहेड लाइंस हमारे फोरहेड पे, माथे पे लाइंस आती हैं वो भी ज़्यादा बढ़ जाती हैं। और कई बार अगर आप बहुत ज़्यादा बड़ी स्माइल दें तो भी आपको आइज़ के अराउंड कुछ क्रोज फीट यानी कि आइज़ के अराउंड wrinkles दिखाई देते हैं।
कौन सी एज से हमें यूजली wrinkles होने स्टार्ट हो जाते हैं? वेल ट्वेंटी फाइव ईयर्स की एज से uh, काफ़ी हद तक हमारा कोलाजन जो होता है वो रिड्यूस uh, होता है, उसका प्रोडक्शन रिड्यूस होता है और साइंस ऑफ एजिंग दिखनी स्टार्ट हो जाती है, फाइन लाइंस आने लग जाती है, फिर wrinkles, फिर लॉस ऑफ वॉल्यूम, सैगीनेस, धीरे धीरे करके ये प्रोग्रेस होता रहता है। ऐसा देखा गया है कि ट्वेंटी इयर्स के बाद जो हमारे स्किन में कोलाजन प्रोडक्शन होता है वो रिड्यूस होता रहता है one percent with each passing year. हमने wrinkles के कॉजेज़ के बारे में uh, समझ लिया, देख लिया, बट हम इसे रिड्यूस कैसे कर सकते हैं?
अगर हमें अपने wrinkles को रिड्यूस करना है तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है सनस्क्रीन यूज़ करना और डेली यूज़ करना। यूवी एक्सपोजर से ज़्यादा सन एक्सपोजर से यूवी इंड्यूस डैमेज होता है, जिसकी वजह से हमें अर्ली साइंस ऑफ एजिंग दिखाई देते हैं अपने face पे। तो हमें एटलीस्ट एस पी एफ थर्टी का सनस्क्रीन रोज़ रोज़ यूज़ करना चाहिए, आधा घंटा धूप में निकलने से पहले यूज़ करना चाहिए और सबसे इम्पॉर्टेंट है हमें एडिक्वेट अमाउंट में से डेली यूज़ करना चाहिए। साथ ही साथ हमें शुगर इनटेक को कम करना चाहिए। अगर हम बहुत ज़्यादा चॉकलेट्स, केक्स और चीनी कंज्यूम करते हैं तो उसकी वजह से हमारी हेल्थ में काफ़ी डैमेज होता है और शुगर कंजम्पशन इंक्रीज़ करने से ग्लाइकेशन होता है, जिसकी वजह से advance glycation end products produce होते हैं जो हमारे स्किन के कोलाजन को रिड्यूस करते हैं। हमें शुगर और ऑयल रिच दोनों फूड्स को कम करना चाहिए। अगर हम ग्रिल, फ्राई और रोस्ट करते हैं अपने फूड को तो एडवांस ग्लाइकेशन एंड प्रोडक्ट्स ज़्यादा प्रोड्यूस होते हैं और बॉयलिंग और स्टीम से कम होते हैं। हमें स्मोकिंग को अवॉइड करना चाहिए क्योंकि ये भी हमारी साइंस ऑफ एजिंग हमारी स्किन पे ज़्यादा जल्दी लेके आता है और ज़्यादा जल्दी wrinkles होता है और एनीवेज ये हमारी स्किन और हेल्थ के लिए भी अच्छा नहीं होता है। साथ ही साथ हमारी स्लीप पोजीशन की वजह से भी हमें कई बार स्लीप wrinkles हो जाते हैं। जब हम अपने face को एक साइड पे करके सोते हैं तो बहुत सारी फोर्सेस लगती हैं हमारी face की स्किन पे, जैसे कंप्रेशन फोर्स, टेंशन और शेयरिंग फोर्स, जिसकी वजह से हम हमारी स्किन में ज़्यादा एजिंग होती है। एक एक स्लीपिंग के टाइम हम नियरली अपनी पोजीशन को twenty times on an average change करते हैं। हमें जितना हो सके face ऊपर करके सोना चाहिए, साइड पे नहीं सोना चाहिए। अगर साइड पे सोते हैं तो ज़्यादा wrinkles होने के चांसेस होते हैं। और जैसे आप देख सकते हो इस ड्राइंग में मैंने दिखाया है कि जो स्लीप wrinkles होते हैं वो कहाँ कहाँ face में ज़्यादातर देखे जाते हैं। दूसरा, हमें face wash रेगुलरली करना चाहिए क्योंकि अगर हमारे face पे कुछ भी मेकअप या कुछ भी डर्ट डस्ट रहता है तब भी हमें हमारी स्किन ज़्यादा जल्दी एज करती है और हमें अच्छे से अपनी स्किन को हाइड्रेट रखना चाहिए वाटर कंज्यूम करके।
एंटीऑक्सीडेंट इंटेक भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम फ्रूट्स ले सकते हैं, फ्रूट्स में बेरीज़ ले सकते हैं, विटामिन सी रिच फूड ले सकते हैं, विटामिन ई और विटामिन ए रिच फूड ले सकते हैं। साथ ही साथ हमें इमोलिएंट्स या मॉइस्चराइज़र रेगुलरली यूज़ करने चाहिए ताकि हमारी स्किन अच्छे से मॉइस्चराइज्ड और प्लम्ड अप रहे।
अब हम बात करते हैं anti wrinkle creams के बारे में। मैंने कुछ अच्छी anti wrinkle creams मेंशन की हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, साथ ही साथ कुछ लिंक्स भी मेंशन किए हैं। ये जो anti wrinkle creams होती हैं ये काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चराइजिंग होती है क्योंकि उनमें मॉइस्चराइजिंग इंग्रेडिएंट्स होते हैं, साथ ही साथ कुछ एक्टिव इंग्रेडिएंट्स भी होते हैं जो कि wrinkles को रिड्यूस करते हैं। जो commonly active ingredients anti wrinkle creams में होती हैं होते हैं वो है रेटिनॉइड्स। ये काफ़ी अच्छे इंग्रेडिएंट्स होते हैं, जैसे कि रेटिनॉल्स, रेटिनोइक एसिड। ये जो कोलाजन होता है हमारी स्किन का उसे बूस्ट करते हैं, जो भी सन डैमेज होता है उसे रिपेयर करते हैं। ये काफ़ी अच्छे इंग्रेडिएंट्स होते हैं और मैंने रेटिनॉल सेरम्स पे एक वीडियो बनाया है जिसका लिंक मैं यहाँ मेंशन कर रही हूँ, आप उसे देख सकते हो। उसमें मैंने मेंशन किया है कुछ अच्छे रेटिनॉल सेरम्स और हमें रेटिनॉल्स कैसे यूज़ करना चाहिए, ये सब मैंने मेंशन किया है। और कुछ रेटिनॉल्स जो मैं यूजुअली रिकमेंड करती हूँ वो है रेटीएज और एगा क्रीम जो आप अप्लाई कर सकते हो wrinkles को रिड्यूस करने के लिए। विटामिन सी भी काफ़ी पॉपुलर इंग्रेडिएंट है जो कि हम यूज़ करते हैं as an anti ageing ingredient. ये कोलाजन को बूस्ट करता है, फाइन लाइंस और wrinkles को रिड्यूस करता है, जो स्पॉट्स होते हैं, पिगमेंटेशन होता है उसे रिड्यूस करता है। मैंने विटामिन सी सेरम पे भी एक वीडियो बनाया जिसका लिंक मैं यहाँ मेंशन कर रही हूँ, आप वो भी देख सकते हो। उसमें मैंने कुछ favourite vitamin C serums mention किए हैं जैसे कि सी विथ सेरम, फ्लैवो सी, V C X, V C fifteen. ये हम अप्लाई कर सकते हैं ताकि uh, हमारे uh, जो लाइंस एंड wrinkles है वो रिड्यूस हो, क्योंकि ये काफ़ी अच्छे एंटीऑक्सीडेंट इंग्रेडिएंट्स रहते हैं। हाइलुरोनिक एसिड भी एक बहुत अच्छा इंग्रेडिएंट है, it's one of my favourites. ये हमारे स्किन के मॉइस्चर को रिटेन करता है और मॉइस्चर रिटेन होने की वजह से स्किन में एक प्लम्पिंग इफेक्ट आता है जिसकी वजह से विजिबली जो wrinkles होते हैं, फाइन लाइंस होते हैं वो रिड्यूस होते हैं। मैंने आ, कुछ hyaluronic acid serums description box में मेंशन किए हैं। पेप्टाइड्स, नॉर्मली पेप्टाइड्स जो होते हैं वो बिल्डिंग ब्लॉक होते हैं हमारी स्किन के कोलाजन के लिए और इलास्टिन के लिए। तो ये कोलाजन प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करते हैं, साथ ही साथ आ, हमारे स्किन के टेक्सचर को, wrinkles को रिड्यूस करते हैं। एंड ये भी काफ़ी पॉपुलर anti ageing इंग्रेडिएंट्स है जो कि हम अप्लाई कर सकते हैं अपनी स्किन पे wrinkles को रिड्यूस करने के लिए। सेरामाइड्स हेल्प करते हैं हमारे स्किन के बैरियर फंक्शन को इम्प्रूव करने में और हमारी स्किन की हाइड्रेशन को बेटर करने में, जिससे कि हमारी स्किन प्लम्ड अप लगती है, साथ ही साथ स्मूथ और हाइड्रेटेड और फर्म फील होती है, जिसकी वजह से लाइंस और wrinkles रिड्यूस दिखते हैं। सनस्क्रीन्स, जैसे मैं ऑलरेडी मेंशन कर चुकी हूँ कि सनस्क्रीन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और मैं इसे anti aging creams में मानती हूँ, क्योंकि ये हमारे जो लाइंस एंड wrinkles को प्रिवेंट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, क्योंकि ये sun induced, UV induced damage से हमारी स्किन को बचाते हैं। एटलीस्ट SPF 30 का सनस्क्रीन आपको यूज़ करना चाहिए। मैंने कुछ सनस्क्रीन्स मेंशन किए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। यूजली आपको सनस्क्रीन को रोज़ लगाना चाहिए, एवरी डे एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और half an hour before sun exposure sunscreen को हमें अप्लाई करना चाहिए। और कुछ अच्छे इंग्रेडिएंट्स हैं coenzyme Q ten, niacinamide, alpha hydroxy acid, glycolic acid, ये भी हमारे wrinkles को रिड्यूस करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं। ये थे कुछ बेस्ट इंग्रेडिएंट्स, बेस्ट क्रीम्स जो कि हम यूज़ कर सकते हैं wrinkles को रिड्यूस करने के लिए। बट कई बार क्रीम्स भी हेल्प नहीं करती आ, हमारी wrinkles को रिड्यूस करने में और हमारे जो फेस पे साइंस ऑफ एजिंग होते हैं उन्हें कम करने में। उस केस में हमें कुछ treatments करनी रहती हैं, जैसे कि हम केमिकल पील्स कर सकते हैं, जैसे ग्लाइकोलिक एसिड, फिनॉल या फिर TCA पील्स यूज़ कर सकते हैं। माइक्रोडर्माब्रेजन करके हम अपनी स्किन को एक्सफोलिएट कर सकते हैं, जिससे कि स्किन का टेक्सचर इंप्रूव होगा। साथ ही साथ कुछ लेज़र्स यूज़ कर सकते हैं हम, जिससे कि हमारे स्किन की रिसर्फेसिंग होगी, कोलेजन प्रोडक्शन बूस्ट होगा और हमारे स्किन का टेक्सचर इम्प्रूव होगा, जिससे लाइंस और wrinkles भी रिड्यूस होंगी। कुछ अल्ट्रासाउंड थेरेपीज़ भी रहती हैं जो कि हम यूज़ करते हैं स्किन को और ज़्यादा टाइट और फर्म करने के लिए, जिससे कि wrinkles रिड्यूस होते हैं। और माइक्रो नीडलिंग भी यूज़ किया जाता है हमारी स्किन के टेक्सचर को इम्प्रूव करने के लिए। साथ ही साथ जो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर Treatment है wrinkles को रिड्यूस करने के लिए वो है बोटॉक्स या बॉटुलिनम टॉक्सिन, जो कि हम इंजेक्ट करते हैं मसल्स में, जिससे कि मसल एक्शन जो होता है वो रिड्यूस होते हैं और जो wrinkles होते हैं उस वजह से रिड्यूस होते हैं। हम यूजली इसे इंजेक्ट करते हैं आइज़ के अराउंड जो wrinkles आते हैं उन्हें रिड्यूस करने के लिए, जो फोरहेड पे wrinkles आते हैं उन्हें आ, कम करने के लिए, साथ ही साथ जो ये फ्राउन लाइन आती हैं उन्हें रिड्यूस करने के लिए। और ज़्यादा पॉपुलर इंजेक्टेबल Treatment जो होती है जो wrinkles होते हैं उनके लिए वो है रिंकल फिलर्स, डर्मल फिलर्स। ये हम यूजुअली यूज़ करते हैं अपने फेस को लिफ्ट करने के लिए, कॉन्टूर करने के लिए, जिससे कि जो हमारे फेस की जो वॉल्यूम है वो रिस्टोर हो और हमारा फेस और ज़्यादा फर्म और लिफ्टेड दिखाई दे। होप आपको इस वीडियो से इन्फॉर्मेशन मिली हो कि anti wrinkle creams में क्या इंग्रेडिएंट्स हमें देखने चाहिए, आ, कौन से बेस्ट इंग्रेडिएंट्स हैं, हम क्या कर सकते हैं कि हमें इतनी जल्दी wrinkles ना हो। अगर आपने ये वीडियो एंड तक देखा है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में एक थम्स अप साइन छोड़ सकते हैं ताकि मुझे पता चले कि आपको वीडियो यूज़फुल लगा। और अगर आप और ऐसे वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे नए नए वीडियोस के बारे में। Thank you for watching.